Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ आपके सामने एक नई जानकारी के साथ। फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं नमक की, यानी कि सॉल्ट की। खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए नमक बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, या यूँ कहें कि नमक के बिना स्वादिष्ट खाना बन ही नहीं सकता। लेकिन क्या आप जानते हैं कि नमक की जितनी ज़रूरत स्वादिष्ट खाने में होती है, उतनी ही ज़रूरत हमारे अच्छे स्वास्थ्य के लिए भी होती है। यदि हम सही मात्रा में सेवन करते हैं तो हमारे शरीर के लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद भी होता है। तो फ्रेंड्स, बहुत लोग खाने से ऊपर से नमक डालकर ना खाना पसंद करते हैं, वो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा हानिकारक हो सकता है अगर हम नमक का इस्तेमाल इस तरह से करते हैं। आवश्यकता से ज़्यादा नमक का सेवन शरीर में कई तरह की बीमारियों को जन्म देता है। इसका मतलब यह नहीं कि आप एकदम ही खाना बंद कर दें, क्योंकि शरीर को सही ढंग से काम करने के लिए नमक हमारे बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। फ्रेंड्स, नमक 40% सोडियम और 60% क्लोराइड से बना हुआ होता है। संतुलित मात्रा में नमक का सेवन शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। यह शरीर में पानी के स्तर को बनाए रखता है और पाचन तंत्र और किडनी को ठीक से काम करने के लिए ज़रूरी होता है। नमक ब्लड से शुगर की मात्रा को कम करता है, डिप्रेशन और एंजाइटी से आराम भी दिलाता है। शरीर में नमक की कमी होने से कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ जाता है, जिससे ब्लड प्रेशर की समस्या, थकान, भूख न लगना और भी कई बीमारियां उत्पन्न हो सकती हैं। तो ज़्यादा नमक का इस्तेमाल ना करते हुए अगर हम सही मात्रा में नमक का इस्तेमाल करते हैं तो हमारे लिए ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। और फ्रेंड्स, नमक हम कई रूपों में इस मतलब खाते हैं, सेवन करते हैं। देखिए, हम सब्जियों वगैरह में तो नमक डालते ही हैं। कई बार ऐसा होता है कि नाश्ते में हम परांठे बना लेते हैं, कभी गोभी के, कभी मूली के, कभी आलू के, तो नमक उसमें भी जाता है। या हम कई बार ऐसे होता है बाहर से भी खाना खा लेते हैं तो उसमें भी नमक होता है। तो कई रूपों से हम जो खाना खाते हैं कई रूपों में, तो उसमें नमक की मात्रा सब में होती है। तो थोड़ा-थोड़ा नमक हर चीज़ में हम यानी कि खाते ही रहते हैं। कई बार हम गोलगप्पे वगैरह खा लेते हैं, चाट खा लेते हैं और भी कई ऐसी चीज़ें होती हैं जिसका हम सेवन करते रहते हैं। तो मैं आपको बता दूं कि नमक हमें एक दिन में कम से कम पाँच ग्राम के करीब खाना चाहिए, या अगर देखा जाए तो एक छोटा चम्मच हमें नमक डेली ही खाना चाहिए, तो जिससे हमें कई प्रॉब्लम से निजात भी ये नमक दिलाता है। और अगर देखिए हम ज़्यादा मात्रा में नमक खाएंगे ना तो वो हमें कई बीमारियों में भी जकड़ सकता है। अगर ज़्यादा नमक खाते हैं तो हमारे दिल की बीमारियों का सामना करना पड़ सकता है। हार्ट के लिए हमारी प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है ज़्यादा नमक। और स्किन डिजीज़ वगैरह भी हो जाती है ज़्यादा नमक खाने से। रैशेज़ वगैरह आ जाते हैं, लाल लाल से दाने से बनने स्टार्ट हो जाते हैं स्किन के ऊपर, या आ, कई बार ऐसे होता है आ, उल्टी जैसा महसूस महसूस होता है। और कई ऐसी प्रॉब्लम्स आती हैं जिसमें हमें कई प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। तो नमक की मात्रा आप बिल्कुल सही रखेंगे तो आपको ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देगा। देखिए इन्फेक्शंस वगैरह हो, होने का भी डर रहता है अगर हम ज़्यादा नमक खाते हैं। बार बार हमें पेशाब आना स्टार्ट हो जाता है, ज़्यादा प्यास लगनी स्टार्ट हो जाती है, सूजन वगैरह हो जाती है, पैरों के टखनों पर ज़्यादातर होता है या उंगलियों के ऊपर होता है तो सूजन वगैरह आनी स्टार्ट हो जाती है। और तो और पेट फूलने लगता है, अतिरिक्त पानी इकट्ठा होने लग जाता है पेट के अंदर, टाइट सा महसूस होने लग जाता है पेट। तो ज़्यादा नमक का सेवन आप बिल्कुल भी मत कीजिए। या कई बार ऐसा होता है कि हम ज़्यादा नमक खा ही लेते हैं तो उसमें आप क्या करें, अगर आपने ज़्यादा नमक का सेवन कर लिया है तो आप पानी अच्छी मात्रा में पिएँ। ज़्यादा अच्छी मात्रा में पानी पिएंगे तो आपको ज़्यादा नमक खाने से सिर में दर्द होना स्टार्ट हो जाता है। अगर आप अच्छी मात्रा में पानी पिएंगे तो सिर दर्द वगैरह में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। अच्छा, अब आपको मैं बता दूं कि देखिए नमक अगर हम सही मात्रा में खाते हैं ना तो आँखों की जो ड्राइनेस है वो दूर होती है, डिहाइड्रेशन की परेशानी भी दूर करता है नमक, और संक्रमण की समस्या जो है नमक से दूर होती है। दांतों के लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। आ, नमक सही मात्रा में अगर खाते हैं आप तो इम्यून पावर जो होता है वो बूस्ट होता है। तो नमक खाने से, से हमारी जो भूख बढ़ती है, भूख लगती है, तो नमक का सेवन आप बिल्कुल सही मात्रा में करें। ज़्यादा से ज़्यादा पाँच ग्राम के करीब आप नमक का सेवन कर सकते हैं। या मैंने आपको बताया है कि अगर चम्मच के हिसाब से देखें तो एक छोटा चम्मच आप नमक का सेवन एक दिन में कर सकते हैं, वो भी अलग-अलग चीज़ों में ऐड करके। एक साथ आप नमक मत खाएं। और नमक आपने अगर सब्ज़ी वगैरह में दाल में डाल दिया है तो ऊपर से जब आप खाना खाने लगते हैं तो ऊपर से अलग से नमक का सेवन बिल्कुल भी ना करें। तो फ्रेंड्स, नमक हमारे लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है अगर हम सही मात्रा में खाते हैं। अगर ज़्यादा मात्रा में खाएंगे तो ये हमें कई बीमारियों से जकड़ सकता है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये जानकारी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।